तो नमस्कार दोस्तों, आज इंडिया की जानी मानी consumer durable company Havells India Limited company ने अपने क्वार्टर टू के रिजल्ट्स को पब्लिश कर दिया है। और यहाँ देखें नंबर्स, तो नंबर काफ़ी डिसअपॉइंटिंग हैं। कंपनी का रेवेन्यू भी क्वार्टर क्वार्टर बेस पे कम हुआ है और कंपनी के प्रॉफिट्स भी यहाँ पे डिक्लाइन होते दिखाई दे रहे हैं। अगर हम बात करें नंबर्स की, तो इस क्वार्टर में कंपनी के रेवेन्यूज आए हैं 3679 करोड़ रुपीस, जबकि पिछले क्वार्टर में 4244 करोड़ रुपए थे और पिछले साल के सितंबर 2021 क्वार्टर में कंपनी के रेवेन्यू 3238 करोड़ रुपए थे। यहाँ पे देखें तो क्वार्टर क्वार्टर बेस पे कंपनी के जो रेवेन्यूज हैं वो 13% कम हुए हैं और ईयर ऑन ईयर बेस पे जरूर ये 14% इंक्रीज हुए हैं, लेकिन सिर्फ एक यही नंबर पॉजिटिव है, बाकी सारे नंबर हमें यहाँ पे नेगेटिव दिखाई दे रहे हैं। अगर हम बात करें कंपनी के ऑपरेटिंग प्रॉफिट की, तो इस क्वार्टर में कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट आया है 287 करोड़ रुपीस, जबकि पिछले क्वार्टर में तीन सौ बासठ करोड़ था और पिछले साल के सितंबर 2021 के क्वार्टर में ये 445 करोड़ था। यहाँ पे देखें तो क्वार्टर क्वार्टर बेस पे कंपनी के ऑपरेटिंग प्रॉफिट में 21% की कमी आई है और ईयर ऑन ईयर बेस पे भी ये 36% से कम हुआ है। इसके साथ ही बात करें कंपनी के ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन की, तो इस क्वार्टर में कंपनी के ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन भी कम हुए हैं। इस क्वार्टर में कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन आ रहा है 8% का, जबकि पिछले क्वार्टर में 9% था और पिछले साल के सितंबर 2021 में कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन 14% का था। यहाँ पे देखें तो क्वार्टर क्वार्टर बेस पे 1% कमी आई है कंपनी के ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन में, लेकिन ईयर ऑन ईयर बेस पे देखें तो कंपनी के ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन में 6% की बहुत ही ज़्यादा गिरावट आई है। इसके अलावा अगर बात करें कंपनी के नेट प्रॉफिट की, तो इस क्वार्टर में कंपनी का नेट प्रॉफिट आया है एक सौ सतासी करोड़ रुपए, जबकि पिछले क्वार्टर में दो सौ तिरालीस करोड़ था और पिछले साल के सितंबर 2021 क्वार्टर में कंपनी का नेट प्रॉफिट 302 करोड़ रुपए था। यहाँ पे देखें तो क्वार्टर क्वार्टर बेस पे कंपनी का नेट प्रॉफिट 23% से कम हुआ है और ईयर ऑन ईयर बेस पे भी 38% से कम हुआ है। इसके अलावा अगर हम बात करें कंपनी के अर्निंग पर शेयर की, तो इस क्वार्टर में कंपनी की अर्निंग पर शेयर आ रही है दो रुपये अट्ठानवे पैसे, जबकि पिछले क्वार्टर में तीन रुपये अट्ठासी पैसे थी और पिछले साल के सितंबर दो हज़ार इक्कीस के क्वार्टर में कंपनी का अर्निंग पर शेयर चार रुपये तिरासी पैसे था। और यहाँ पे भी देखें तो क्वार्टर क्वार्टर बेस पे भी और ईयर ऑन ईयर बेस पे भी दोनों ही बेसिस में कंपनी के अर्निंग पर शेयर में भी बहुत ज़बरदस्त गिरावट आई है। तो ध्यान देखें तो कंपनी ने सारे ही पैरामीटर में डिक्लाइन दिखाया है, कंपनी के रेवेन्यूज भी कम हुए हैं और साथ साथ कंपनी का प्रॉफिट भी इस क्वार्टर में कम हुआ है। इसके अलावा अगर हम बात करें कंपनी के शेयर प्राइस की, तो आज के डेट में कंपनी का शेयर प्राइस चल रहा है बारह सौ उनचास रुपये। और ये जो प्राइस है ये आज के में ओवर वैल्यूड कंपनी है, ओवर प्राइस कंपनी है, क्योंकि कंपनी का जो पी बाई है वो 72 के आसपास चल रहा है और जबकि इंडस्ट्रियल पी बाई 47 की है। और जैसे हमने रिजल्ट देखे तो कंपनी के रिजल्ट्स भी कम हुए हैं, लेकिन फिर भी कंपनी का प्राइस काफ़ी हाई है। तो अगर आपने इस कंपनी में इन्वेस्ट किया हुआ है तो कंपनी के बारे में और ज़्यादा डिटेल देखिए कि क्या वजह है, क्यों कंपनी के प्रॉफिट्स और ये रेवेन्यूज़ कम हुए हैं और आने वाला टाइम कैसा लग रहा है कंपनी का फ्यूचर, उस हिसाब से आप डिसाइड कीजिए कि आपको कंपनी में बने रहना है या कंपनी से आपको एग्जिट करना ठीक लग रहा है। जल्दबाजी में कोई भी डिसीजन नहीं लेना है, सारे पॉइंट्स देख करके, सारी चीज़ देख कर फिर हमें डिसाइड करना है। और अगर आप नया पैसा इसमें इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं तो उसके लिए बिल्कुल भी सही टाइम मुझे नहीं लग रहा है, क्योंकि कंपनी का पी बाई भी काफ़ी हाई है और रिजल्ट भी कंपनी के ख़राब आए हैं। तो इस तरह से कंपनी के रिजल्ट्स के बारे में आपको डिटेल नॉलेज दे दी है। आज के लिए इतने रखते हैं। Thank you so much.